अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे आप सब। तो हम आज बनाने जा रहे हैं आलू मटर की तहरी, जिसके लिए हमने आलू को अच्छे से चॉप कर लिया है, एक Onion चॉप कर लिया है, कुछ खड़े मसाले ले लिए हैं। तो तैयारी हमारी अच्छे से हो गई है, हमने Oil को गर्म कर लिया है और हम इसमें शामिल कर देंगे थोड़े से खड़े मसाले। तो ये हैं लौंग, इलायची, ज़ीरा और गोल मिर्च। इसको हमने Oil में शामिल कर दिया है, गैस की फ्लेम को लो कर दिया है ताकि ज़ीरा और बाकी के जो मसाले हैं वो हमारे जले ना। इस तरह से ये मसाले हमारे अच्छे से रोस्ट हो गए हैं और अब हमने इसमें शामिल कर दिया है चॉप किया हुआ एक प्याज। तो प्याज को हम अच्छे से गोल्डन करेंगे, इसको चलाते रहेंगे ताकि प्याज जले ना और इसमें अच्छा सा कलर आ जाए। तो इस तरह से प्याज हमारा अच्छे से गोल्डन हो गया है, बस हम इसको लाइट गोल्डन करेंगे और हम इसमें शामिल कर देंगे चॉप किया हुआ आलू। ये हमने एक आलू लिया था, बड़े साइज़ का था, बस हम इतना ही आलू शामिल करेंगे। और इस तरह से आलू भी हमारा अच्छे से गोल्डन हो गया है। तो अब हम इसमें शामिल कर देंगे Hara matar. हरे मटर को हमने अच्छे से वॉश कर लिया था और अब हम इसको इसमें शामिल कर देंगे। तो इस तरह से इसको भी हम अच्छे से चला देंगे और सारे मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। साथ ही में हमने हरी मिर्च जो चॉप करके रखी थी, ये चार से पाँच हरी मिर्च थी, ये हमने शामिल कर दी है क्योंकि हम Red chilli powder का कम इस्तेमाल करेंगे, इसलिए हमने हरी मिर्च ज़्यादा यूज़ की है। तो अब हमने कुछ सूखे मसाले शामिल कर दिए हैं, नमक, मिर्चा, हल्दी और Garam Masala पाउडर। इन मसालों को हम साथ ही में इसमें शामिल कर देंगे और मसालों के साथ आलू और मटर को अच्छे से भून लेंगे। थोड़ा सा हम इसमें पानी शामिल करेंगे ताकि हमारे जो सूखे मसाले हमने शामिल किए हैं वो जले ना। और मसालों के साथ हम आलू मटर को अच्छे से भूनेंगे और हमने इसमें थोड़ा सा लेमन का जूस शामिल कर दिया है क्योंकि हमने यहाँ टमाटर का इस्तेमाल नहीं किया है, आप चाहें तो टमाटर यूज़ कर सकते हैं। अब हमने इसको ढककर एक से दो मिनट कुक किया है ताकि हमारे मसाले भी साथ साथ कुक हो जाएं। और अब हमने इसमें शामिल कर दिया है हस्ब ज़रूरत पानी। पानी हम उतना शामिल करेंगे, अगर आपके पास एक गिलास चावल का यूज़ कर रहे हैं तो आप दो गिलास पानी शामिल करें। इस तरह से हमने पानी को ढक दिया है ताकि पानी में उबाल आ जाए। तो अब हमने इसको चेक कर लिया है पाँच से सात मिनट के बाद, तो पानी में अच्छे से उबाल आ रहा है। और हमने चावल को पहले से भिगो के रख दिए थे, उसको अच्छे से वॉश कर लिया था। अब हम इसमें शामिल कर देंगे चावल। तो चावल को भी हमने अच्छे से शामिल कर दिया है। इसमें ढक कर हम इसमें लगा देंगे सीटी और सात से आठ मिनट के लिए हम इसको लो फ्लेम पे कुक करेंगे। तो चलते हैं, अब हम इसको चेक कर लेते हैं। तो कुकर का प्रेशर निकल चुका है और हमने इसको ओपन किया है। तो आप देख रहे हैं कितना बढ़िया सा हमारा आलू और मटर की तहरी बनकर रेडी हो गई है। इस तरह से आप अगर कुकर में बनाते हैं तो बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही बढ़िया सा कुक हो जाता है। तो ये देखिए आप, हमने इसको सर्व कर लिया है। हमारा आलू और मटर की तहरी बनकर रेडी हो गई है। आप जब भी बहुत जल्दी में हो तो आप फटाफट इसको बस 10 से 15 मिनट में तैयार कर सकते हैं बेहतरीन सा खाना। और सर्दियों में तो बहुत सारी मटर आती है तो और मटर का यूज़ बहुत होता भी है, तो आप ऐसे आलू मटर की तहरी इंजॉय कर सकते हैं। video अच्छी लगे तो video को लाजमी लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप अपने फैमिली फ्रेंड्स में हमारी video को शेयर कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में। अल्लाह हाफिज़।